आपका बहुत बहुत स्वागत है शिक्षधाम में आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो कोर्स हम भाई कर लेते हैं उस कोर्स को किस तरीके से हम देखें और किस तरीके से हमें वीडियो देखना है और course जो buy किया है वो हमें folder कहां देखेगा तो इसके लिए सबसे पहले हमारे पास नीचे information option में देखें गया तो क्या क्या given है ये देखते हैं नीचे option में देखा जाए तो देखें home pages है batches है, store है, chat option है, profile है इस वीडियो में स्रिफ हम जो course को देखेंगे उसके बारे में बात करेंगे जैसे for example आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि यहाँ पर वीडियो है वीडियो में कितने सारे वीडियो पढ़ी है, free वीडियो होती है ये practice or offline performance इसके नीचे जस देखिए आपको लिखा your purchased course 3 जैसे कि मैंने तीन courses खरीदे हैं तो यहाँ पर दिखा रहा है your purchased courses 3 यह देखिए, मैंने एक तो mathematics का लिया हुआ है एक SSC का premium test और एक become final year तो एक यहाँ पर आपको आपके courses आपने जैसे एक लिए है तो एक दिखेगा second option फिर भी आप confused होते हैं कोई सर हमें course दिखनी रहा तो आपको क्या करना है सीधा जाना है profile पर ये profile पर गए और profile के बाद यहाँ पर देखिए course course के उपर click करना तो जितने courses आपने buy कर रखें वो सभी दिख जाएंगे आपको और चलिए हम easy face पे interface हम जैसे की यहाँ पर आगे हम चलते है home page पे और home page पे देखेंगे ये course become final year का है मैं ये click करता हूँ काफी बच्चों को confusion होता है सर मुझे वीडियो दिखनी रहा इसके अंदर तो तीन ही वीडियो आ रही है मैं daily देख रहा हूँ लेकिन तीन ही आ रहे लेकिन बच्चों के mistake क्या होती है नीचे सबसे पहले जो ये courses दे रखें ये related courses है इस become से ही आपको क्या करना है यहाँ पे या तो आप सीधा यहाँ पे है click to see all content या फिर आप उपर देखेंगे तो उपर option बहुत सारे हैं जैसे की overview के बाद है content content में आपको chapter wise सारी classes मिल जाएंगे chapter wise जिसके अंदर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी in case live class लिया तो आपको live class यहाँ पे भी मिल जाती है और आपको batches में भी मिलते हैं दो जग है test बगएरा भी यहीं मिल जाएगी कोई announcement करूँआ तो आपको यहीं मिल जाएगा तो overall मैंने आपको इस वीडियो के बारे में बता दिया और कुछ चीजें हैं जैसे मैं बता देता हूँ suppose for example cost sheet है cost sheet को हमने करा तो बच्चे बोलते हैं सर यह कौन से वीडियो है पता नहीं चल रहा है 01 cost sheet तो देखना है यहाँ पे मैंने 01 cost sheet के नीचे जो भी सके अंदर topic होगा वो में वीडियो में डालूआ अब लोगे सर डाउनलोड करेंगे तो कैसे देखेंगे देखो first वाली वीडियो में मेरे डाउनलोड नहीं आ रहा क्योंकि मैं डाउनलोड कर चुका हूँ बागी वीडियो मुझे डाउनलोड करना है तो simple बहुत easy side में डाउनलोड का option है यहां क्लिक क्या डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाती है उसके बाद वो पूछता है कैसे करना है डाउनलोड क्या होना चीए audio को format क्या होना चीए each and everything given है तो यहां पर मैंने auto कर रखा है auto में डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी question raise होता है sir download के बाद हम इसको कैसे देखेंगे download के बाद देखिए यहां पर simply download हट गया है option यहां से भी क्लिक करके देख सकते हैं दूसरा एक और option होता है download के बाद home page जैसे जाएंगे यहां पर three line है यहां downloads है तो देखिए यहां पर video दिख जाएगे जो download है और suppose आपने download कर लिया देख लिया space full हो गया तो delete भी कर सकते हैं delete कैसे करना simply मैंने यहां पर click किया yes move delete हो गया दूसरी वीडियो डाउनलोड होगी तो बस मुझे दोस्तों आपको आज के वीडियो में ही बताना था thank you so much